दोस्तों क्या आपके भी फ़ोन में कुछ इस तरीके से आपके पास बार बार एरर आ जाता है, जैसा कि देखने को मिल जाता है 608 प्लीज कॉन्टैक्ट customer service. अगर आपके सामने कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है आपके फ़ोन में तो इसे आप आसानी से सही कर सकते हैं। ये एक बग होता है, या तो ये ऑटोमेटिक सही हो जाता है या आप इसे आसानी से सही कर सकते हैं। हमारे यहाँ पर ओप्पो के फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ रहा था तो मैंने इसे आसानी से सही किया और ये हमारा सारा का सारा सॉल्व हो चुका है। तो इसे आप आसानी से आप भी सॉल्व कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बस आप इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखते रहिए और आपको पता चल जाएगा कि आखिरकार इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व की जाती है जो हमारे सामने आ जाती है कॉन्टैक्ट customer service का प्रॉब्लम। आप किसी भी एप्लीकेशन को यूज कर रहे होंगे और वहां पर बार बार आ जाती है। जैसे हमारे पास हम यूट्यूब चला रहे थे वहां पर आ गया था, हम इंस्टाग्राम यूज कर रहे थे वहां पर आ गया, हम यहां पर फ़ोन पे अकाउंट चला रहे थे वहां पर आ गया, यानी कि हर जगह आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो आपको करना क्या होगा, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, आपको कौन कौन स्टेप फॉलो करने होंगे। सबसे पहले आपको एक सर्विस नाम का एप्लीकेशन मिल जाता है। जैसे कि आप क्या करेंगे कि प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक कर देना है। सर्च बार पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है एंड्रॉयड सिस्टम वेब और व्यू। जैसे आप इसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगा। अब इसे आपको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको देखना है कि इसके अंदर कोई नया अपडेट तो नहीं आया है। कभी-कभी हो जाता है कि आपके इस एप्लीकेशन के अंदर एक नया अपडेट आ जाता है, जिसकी वजह से आपका जो सिस्टम है वो अच्छे से काम करना बंद कर देता है और आपके सामने यही प्रॉब्लम आता रहता है कि अपने कस्टमर से आप कोई सर्विस लीजिए या अपने कस्टमर से कॉन्टैक्ट कीजिए। तो यहाँ पर आपको अपडेट कर लेना है। इतना काम करने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आपको क्या करना है कि आपको चले जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपके सामने इस तरीके से आपका सेटिंग आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है कि देखने को मिल जाएगा ऐप्स या मिलेगा ऐप मैनेजमेंट, या हो सकता है कि आपके फ़ोन में होगा मैनेज ऐप। तो आपको जाना है अपने ऐप के सेटिंग में, जहां पर आपके फ़ोन के सारे के सारे एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाते हैं। तो जैसे कि हम उस सेटिंग पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर आपको देखना होगा एक सेटिंग, यानी कि आपका यहाँ पर वो मिल जाएगा, जैसा कि हमें यहाँ पर मिल चुका है system Android system web view, तो यहाँ पर हमें मिल चुका है। अब इस पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है कि थोड़ा सा नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जिसे कहते हैं स्टोरेज। आप इस पर टच करेंगे। टच करने के बाद यहाँ पर आपको एक मिलेगा क्लियर चेस, आप इस पर एक बार क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगा क्लियर डेटा, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं अगर आपका सही नहीं होता है तो। जैसे आप इतना काम करेंगे और बैक आ जाएंगे और उसके बाद आपका सारा का सारा प्रॉब्लम सही हो जाएगा। अगर बाई चांस नहीं सही होता है तो आप क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाइए। अब यहाँ पर आपको देखना है एक और एप्लीकेशन आता है जो आपके सर्विस से है, यानी कि सिस्टम से है, जिसे कहते हैं गूगल प्ले सर्विस। तो यहाँ पर आपको नीचे आना होगा।
यहाँ पर मिल जाएगा गूगल प्ले सर्विस, हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपके फ़ोन में इस तरीके से आ जाएगा आपका गूगल प्ले सर्विस। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा, यहाँ पर आपको मिलेगा स्टोरेज। आपको यहाँ पर भी वही काम करना है, क्लियर चेस कर देना है, क्लियर यहाँ पर डेटा कर देना है। तो आपको मैनेज स्टोरेज पर क्लिक करना है, क्लियर ऑल डेटा आ जाएगा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आप इस पर टच करेंगे और बैक आ जाएंगे। आपका यहाँ पर गूगल प्ले सर्विस पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। इतना काम करने के बाद अब आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। अब आपको यहाँ पर करना क्या है कि अपने फ़ोन के अंदर एक बार अपना फ्लाइट मोड, जिसे एयरप्लेन मोड कहते हैं, उसे आपको चालू करना है। और चालू करने के बाद अपने फ़ोन को आप एक बार स्विच ऑफ कर देंगे, यानी कि अपने फ़ोन को आप यहाँ से बंद कर देंगे। बंद करने के बाद आपका सारा का सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर बाई चांस अभी भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आप एक बार फिर से अपने सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर सर्च करेंगे रीसेट। जैसे आप सर्च करेंगे रीसेट तो आपके सामने आ जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो अपने फ़ोन की सारी की सारी सेटिंग को आपको रीसेट कर देना है। सेटिंग को रीसेट करने से कोई भी आपका डेटा डिलीट नहीं होता है। तो यहाँ से आपको इस पर क्लिक करना है। अगर हो सकता है कि आपके फ़ोन में कोई गलती से सेटिंग चालू हो गया होगा जिसकी वजह से आ रहा है, तो वो सेटिंग आपका यहाँ से बंद हो जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग, आप इस पर टच करिए, रीसेट सेटिंग पर क्लिक करिए, अपने फ़ोन की सारी की सारी सेटिंग को रीसेट कर दीजिए और यहाँ से आपका कोई भी फोटो और वीडियो या आपका डेटा डिलीट नहीं होगा और आपका फ़ोन पूरी तरीके से अच्छे से वर्क करना स्टार्ट हो जाएगा और जो आपको ये एरर देखने को मिल रहा है और ये भी आपका सॉल्व हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।